Hello my dear, R K simple classes में आपका welcome. Today GK GS CA का DAILY DOSE लेकर के मैं प्रेजेंट हूं और आपको बताने चल रहा हूं कि भाई बहुत इंपॉर्टेंट है ये GK/GS। अपने बेस को बनाइए, अपना बेस मजबूत करिए। जिसके नींव मजबूत होती है ना, फिर बिल्डिंग कितनी भी ऊंची उठा ले जाओ, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो हम बेस को मजबूत करने की बात कर रहे हैं। फिर आप किसी भी एग्जाम में बैठिए, you will get success, it's my promise. गरीबी हटाओ का नारा किसने दिया था? ए में है इंदिरा गांधी, बी में है लाल बहादुर शास्त्री और सी में है अटल जी और डी में है नरेंद्र मोदी जी। तो इसका राइट ऑप्शन है इंदिरा गांधी। ये शायद 1971 या 72 में जब भी इलेक्शन हुए थे, शायद उसी समय में इंदिरा गांधी जी ने, जब विरोधियों ने कहा कि इंदिरा हटाओ इंदिरा हटाओ, तो उन्होंने कहा भाई इंदिरा नहीं, गरीबी हटाओ। तो गरीबी हटाओ का नारा उन्होंने दिया था और इलेक्शन जीता भी था। अंडरस्टैंड? तो जानते रहिएगा, गरीबी हटाओ का नारा अगर पार्टी के रूप में आए तो कांग्रेस ने दिया था, और अगर व्यक्ति विशेष के ऊपर आए तो इंदिरा जी को आप टिक करिएगा। फिर उसके बाद है लाल बहादुर शास्त्री, तो इनका बहुत मशहूर नारा था। यहाँ सब जितने हैं सब प्राइम मिनिस्टर ही हैं भारत के। तो इन्होंने एक ही नारा दिया था, जय जवान जय किसान। उसके बाद है अटल जी, इन्होंने कहा भाई नारा थोड़ा छोटा है और बड़ा करते हैं। इन्होंने कहा जय जवान जय किसान जय विज्ञान, ये दिया था अटल जी ने। उसके बाद नरेंद्र मोदी जी जो हमारे इस समय प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने कहा भाई स्लोगन थोड़ा छोटा लग रहा है, कुछ और इसमें जोड़ा जाना चाहिए। तो उन्होंने कहा कि जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंधान। तो इस तरह से ये नारा वाला कंप्लीट हो गया भाई। तो इस समय जो मोदी जी का नारा है कि जय विज्ञ-, जय जवान जय किसान जय विज्ञान जय अनुसंधान। सोचिए कितना छोटा सा हुआ, कितना बड़ा हो गया ना-, नारा, स्लोगन ये जो दिया गया, याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरा, आभूषण की शुद्ध-, शुद्धता हेतु, आभूषण की प्योरिटी आप कैसे जानेंगे, उसके लिए भारत सरकार कौन सा प्रमाणिक चिन्ह प्रदान करती है। जैसे आप कोई चीज खरीदने जाते हैं तो उस पर एक चिन्ह बना होता है भारत सरकार का ना, द्वारा दिया जाता है, प्रमाणीकरण चिन्ह उसको कहते हैं, सर्टिफिकेशन मार्क। ए में है एगमार्क, बी में है आईएसआई मार्क, सी में है बीआईएस मार्क, बीआईएस हॉलमार्क और डी में है एफपीओ। तो जानते रहिएगा इसका राइट ऑप्शन सी है बीआईएस हॉलमार्क। ये सोने की शुद्धता की गारंटी देता है, भारत सरकार द्वारा जारी किया जाता है। इसके अलावा कुछ और मार्क, एक मार्क दिया जाता है, ये कृषि उत्पाद, जितने भी खेती से चीजें उत्पन्न होती हैं वो उनके लिए एगमार्क आता है, कृषि की, कृषि उत्पाद की शुद्धता की गारंटी भारत सरकार देती है एगमार्क दे करके। और आईएसआई मार्क, ये औद्योगिक उत्पादन हेतु, इलेक्ट्रॉनिक जितनी भी सारी चीजें होती है जो इंडस्ट्री से माने उत्पन्न की जाती है, उनकी शुद्धता के लिए आईएसआई मार्क होता है। एफपीओ, एफपीओ का मतलब होता है प्रसंस्कृत फल उत्पाद, यानी प्रोसेस्ड जो फ्रूट से प्रोडक्ट बनते हैं, एफपीओ मार्क दिया जाता है। भारत जैविक, ये जैविक रूप से खेती किए गए खाद्य उत्पाद के लिए होता है भारत जैविक। और इको मार्क, इको मार्क जो होता है वो पर्यावरण अनुकूल उत्पाद के लिए दिया जाता है। ये महत्वपूर्ण उत्पाद हैं और उनके प्रमाणिक चिन्ह है, तो इसको आप जानते रहिए। मार्को पोलो किस देश से आया था? तीसरा क्वेश्चन आज का, किस देश से भारत आया था? तो मार्को पोलो जानते रहिए, ए में है ईरान, बी में है मोरक्को, सी में है इटली, डी में है पुर्तगाल। तो जानते रहिए इटली से, सी ऑप्शन सही है, इटली से आया था मार्को पोलो। कहां से आया था भाई? इटली से। यस my dear, तो मार्को पोलो इटली देश से आया था, ऑप्शन सी सही है इसमें, ऑप्शन सी। इसके अलावा इटली से ही निकोलो, निकोलोई कोंटी भी आया था विजयनगर राज्य में। कुछ और देख लीजिए, मोरक्को, मोरक्को से आने वाला इब्न बतूता यह आया था मोहम्मद बिन तुगलक, जिनका जौना खा, जिनके नाम पे जौनपुर है, उनके शासनकाल में आया था इब्न बतूता मोरक्को देश से। और ईरान से अब्दुल रज्जाक आया था विजयनगर राज्य में। और पुर्तगाल से एडुआर्डो बारबोसा और डोमिंगो पेस, ये विजयनगर साम्राज्य में आए थे कृष्णदेव राय के शासनकाल में। तो इनको भी याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। ये जो हमारे यहाँ तीर्थ माने ये जो विदेशी यात्री आते थे समय समय पर आए हैं, प्राचीन काल से ही भारत में आए हैं। चीन से जैसे आए थे वेन सांग, फाहियान, इत सिंह, ये सब आए थे। फिर मध्यकाल में, आधुनिक काल में आप तो आ ही रहे हैं। तो ये सब आते थे भारत की तरफ आकर्षित होकर के। इन्होंने भारत के बारे में बहुत प्राचीन समय में आपने, मैंने एक दिन आपको पढ़ाया था मेगस्थनीज, हालांकि यात्री तो नहीं था लेकिन एक तरह से विदेशी था, तो कहने का मतलब वो भी यात्रा ही करने भारत के बारे में लिखे थे। तो तमाम तरह के आए, इनको याद रखिएगा, हर एग्जाम का ये पार्ट बनते हैं कि कौन से ट्रैवलर्स कब भारत में विजिट किए और किसके राज्य में आए और किस राजा के समय में आए थे, ये इतना आपको ध्यान रखना है। और अगर आए हैं तो कोई किताब उताब तो लिखे ही होंगे, तो याद रखिएगा, ये भी आप जानते रहिएगा। पीएम विश्वकर्मा स्कीम योजना को लागू करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? ए में है जम्मू कश्मीर, बी में है पांडिचेरी, सी में है अंडमान निकोबार द्वीप समूह और डी में है लक्षद्वीप। तो जानते रहिए लक जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर भारत का पहला केंद्र शासित राज्य है जिसने पीएम विश्वकर्मा स्कीम, जिसको अभी लॉन्च किया गया है पिछले साल, और उसमें 18 प्रकार के जो शिल्पकार हैं उनके लिए उनके उत्थान की बात कही गई है, उनको ऋण देने की बात कही भारत सरकार के द्वारा। तो आप जानते रहिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है पीएम विश्वकर्मा, प्रधानमंत्री विश्वकर्मा स्कीम। तो जम्मू कश्मीर पहला यूटी है जिसने लागू किया है। हमारे यहाँ जान लीजिए कि कुल 8 यूटी है। यूटी वो राज्य होते हैं जिनका केंद्र, जिनका प्रशासन केंद्र सरकार के हाथ में होता है, ठीक है।
तो कौन से आठ यूटी हैं? तो जैसे जम्मू कश्मीर है, जिसकी राजधानी क्या है भाई? उसकी राजधानी जम्मू भी है और श्रीनगर भी है। उसके बाद चंडीगढ़ है तो चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ ही है। दादरा नगर हवेली दमन एवं दीव, इसकी राजधानी दमन है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इसकी राजधानी पोर्ट ब्लेयर है। लद्दाख की राजधानी लेह है। दिल्ली की राजधानी नई दिल्ली है। पांडिचेरी की राजधानी पांडिचेरी है। लक्षद्वीप की राजधानी कवारत्ती है। और यही सब आप इनको अच्छे से जानते रहिए। तो यही आठ यूटी है हमारे यहाँ। पूछा जाता है भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? आठ है। राज्यों की संख्या अट्ठाईस है। तो ये अट्ठाईस आठ टोटल छत्तीस राज्य अपने यहाँ है। अंडरस्टैंड? उसके बाद है संसद रत्न पुरस्कार कितने वर्ष में दिया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट है, तो जानते रहिए संसद रत्न पुरस्कार हर वर्ष दिया जाता है। इसमें दो ऑप्शन और थे, बी सी डी। बी का मतलब है दो वर्ष बाद, सी का मतलब है तीन वर्ष बाद, डी का मतलब है पांच वर्ष बाद, पांच वर्ष में एक बार। तो हमेशा जानिए कि सांसद रत्न पुरस्कार ये हर साल दिया जाता है और पांच वर्ष में एक बार दिया जाता है सांसद महारत्न पुरस्कार, सांसद महारत्न पुरस्कार। तभी हाल ही में इसके बारे में जान लीजिए कि पुरस्कार कब दिया जाता है और कैसे दिया जाता है। तो पांच लोकसभा सदस्यों को संसद रत्न पुरस्कार दिया गया है। कौन से उनके नाम है? सुकांत मजूमदार भाजपा के, सुधीर गुप्ता भाजपा के और श्रीकांत एकनाथ शिंदे शिवसेना के, अमोल कोल्हे रांकपा के और कुलदीप शर्मा कांग्रेस से। इन पांच सांसदों को क्या दिया गया? संसद रत्न पुरस्कार। और सांसद महारत्न पुरस्कार, ये, ये संसद रत्न पुरस्कार की स्थापना कैसे हुई तो जानिए, प्राइम पॉइंट फाउंडेशन, ये चेन्नई में स्थित गैर लाभकारी चैरिटेबल ट्रस्ट है, इसी यही देता है इस पुरस्कार को। ठीक है, इसकी स्थापना एपीजे अब्दुल कलाम के कहने पर हुई थी। 2010 में पहले पुरस्कार समारोह का उद्घाटन भी कलाम जी ने ही किया था। सांसद महारत्न पुरस्कार सत्रहवीं लोकसभा में किसको दिया गया है? कि जो सांसद हैं, तो सांसद महारत्न पुरस्कार पहले देख लीजिए, संसद रत्न पुरस्कार क्यों दिया जाता है? हर वर्ष शीर्ष प्रदर्शन करने वाले सांसदों को उनके प्रदर्शन के आधार पर सांसद रत्न पुरस्कार, जो बहुत अच्छा कार्य करते हैं, बड़ा अच्छा माने उनका सब कुछ रहता है परफॉर्मेंस, उसके आधार पर यह दिया जाता है। और सांसद महारत्न पुरस्कार लोकसभा का कार्यकाल के दौरान, लोकसभा के कार्यकाल के दौरान अच्छा प्रदर्शन करने की निरंतरता के लिए पांच साल में एक बार यह पुरस्कार दिया जाता है। कौन? सांसद महारत्न पुरस्कार। इस बार इसमें दिया गया है सत्रहवीं लोकसभा जो इस समय चल रही है कि सांसद, लोकसभा के सांसद कौन कौन है? N K Premachandran R S P Kerala से हैं ये, अधीर रंजन चौधरी कांग्रेस वेस्ट बंगाल, और हिना विजय कुमार गावित, ये बीजेपी महाराष्ट्र से हैं, तो इनको आप जानते रहिए, इनको सांसद महारत्न पुरस्कार मिला हुआ है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसके बाद करंट अफेयर्स हम लोग देख लेते हैं। तो करंट अफेयर्स में जल्दी से देख लें भाई कौन कौन से करंट अफेयर्स हैं। विंग्स इंडिया, ये एशिया का सबसे बड़ा उड्डयन आयोजन विंग्स इंडिया 2024 का आयोजन 18 से 21 जनवरी कहाँ किया जा रहा है? हैदराबाद के बेगम पे, बेगमपेट हवाई अड्डे पर, बेगमपेट, और उसका उद्घाटन किया है केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने। आप बेगमपेट हवाई अड्डा और विंग्स इंडिया 2024 का कहाँ उद्घाटन हुआ ये भी जानते रहे, हैदराबाद में। हैदराबाद जो है मूसी नदी के किनारे। प्रोफेसर बी आर कंबोज ये चौदहवें एम एस स्वामीनाथन के विजेता बने हैं, जो एक कृषि विज्ञानी है। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार ये पाए हैं professor B R Kamboj. PM Vishwakarma योजना अभी मैंने बताया ही, लागू करने वाला पहला यूटी कौन सा है? जम्मू कश्मीर है। कादियाल साड़ी को अभी जीआई टैग मिला है, कहाँ की है? पश्चिम बंगाल की। पश्चिम बंगाल सरकार ने हुगली नदी पर चाय पार्क बनाने की घोषणा की। Very very super important, Hooghly नदी पर चाय पार्क है, क्योंकि आप जानते हैं पश्चिम बंगाल की दार्जिलिंग चाय पूरे विश्व में मशहूर है भाई। और घोघला बीच पर बीच गेम्स का उद्घाटन केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने किया है, केंद्रीय अनुराग ठाकुर ने। और ये दीव में है, दीव, दमन दीव जो है ना, दीव में है घोघला बीच, जानते रहे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। दुनिया में सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल बेचने वाली कंपनी है बी वाई डी, एक चाइनीज कंपनी है जिसका फुल फॉर्म है बिल्ड योर ड्रीम्स। 2024 में ब्रिक्स की अध्यक्षता रूस के पास है। आत्मनिर्भर भारत उत्सव 2024 का आयोजन कहाँ हुआ? भारत मंडपम नई दिल्ली में हुआ। हिमाचल प्रदेश के कुछ जीआई टैग देख लीजिए जो अभी हाल ही में मिले हैं, तो इसमें आप जान लीजिए जीआई टैग वो उत्पाद होते हैं जो दुनिया मजा देते हैं। उत्पाद, उत्पाद का मतलब बड़े फेमस हो जाते हैं, जैसे किसी उत्पाद को जैसे ही दिया जाता है ये जीआई टैग, जैसे आदि केकिर, तिब्बती कालीन, वांचा लकड़ी के शिल्प, ये जीआई टैग हैं जो हिमाचल प्रदेश को दिए गए हैं, ठीक है। और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री द्वारा मनाली में 5 दिवसीय विंटर कार्निवल का भी उद्घाटन किया गया। उड़ीसा के 7 उत्पादों को अभी जीआई टैग दिया गया है। इसमें है कपट गंडा साल, लांजिया सौरपा पेंटिंग, कोरापुट का काला जीरा चावल जिसे प्रिंस ऑफ राइस भी कहते हैं, नयागढ़ कोटे कोटई मुंडी बैगन और खजूरी गुड़, और उसके बाद है ढेकनाल मौजी, भैंस की पनीर से बनाई एक मस, मिठाई है ढेकनाल माजी। और लाल चींटियों से बनी काई चटनी, काई चटनी बहुत इंपॉर्टेंट है, काई चटनी लाल चींटियों से बनती थी। ये सात उत्पाद हैं उड़ीसा के जिनको जीआई टैग दिया गया है। एशिया के सबसे अमीर शख्स कौन बन गए? गौतम अडानी। किसको पीछे छोड़ के? मुकेश अंबानी को। स्वदेश दर्शन 2.0 योजना में डिब्रूगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य को शामिल किया गया है। किसको? डिब्रूगढ़ असम में है। Why Bharat matters मशहूर पुस्तक है हमारे यहाँ के जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर की। भारत का पहला पनडुब्बी पर्यटन शुरू हुआ कहाँ? गुजरात में। डॉक्टर अमृतपाल सिंह हंगिन हाल ही में ब्रिटिश नाइटहुड की उपाधि से इनके सम्मानित किया गया है। दक्षिण अफ्रीका इजरायल पर नरसंहार का आरोप लगाते हुए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में मिश्र मामला दायर किया। किसने भाई? दक्षिण साउथ अफ्रीका ने। हामिद करजई यूनाइटेड नेशन द्वारा सुरक्षा, यूनाइटेड नेशंस सुरक्षा परिषद द्वारा अफगानिस्तान में शांति के लिए विशेष राजदूत इनको बनाया गया हामिद करजई को। डॉक्टर अक्षता कृष्णमूर्ति मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। नए साल के जश्न पर अभी किस देश ने प्रतिबंध लगा दिया? पाकिस्तान ने। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ? फरीदाबाद में हुआ। उग्रम ये डीआरडीओ द्वारा विकसित असाल्ट राइफल का नाम है जिसे अभी लॉन्च किया गया है। डीआरडीओ ने 1 जनवरी 2024 को अपना छाछठवां स्थापना दिवस मनाया। सिंगापुर के चांगी हवाई अड्डे को विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा घोषित किया गया का खिताब मिला है। प्रसादम मध्य प्रदेश ने देश की पहली स्वस्थ और स्वच्छ फूड स्ट्रीट प्रसादम का उद्घाटन किया गया है। ठीक है, मध्य प्रदेश में। जल प्रबंधन के लिए सीआईआई राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है हीरो मोटो कार्प ने। डॉक्टर राजीव शाह हाल ही में फेडरल रिजर्व रिजर्व बैंक के निदेशक मंडल में इनको किया गया है शामिल। इंद्रमणि पांडे ये बिम्स्टेक के महासचिव नियुक्त हुए हैं। हरित पहल के लिए भारतीय रेलवे और सीआईआई ने समझौता ज्ञापन पर किया हस्ताक्षर। जी राम मोहन राव सेबी के कार्यकारी निदेशक नियुक्त हुए हैं। विकासशील एशिया विकास बैंक के कार्यकारी निदेशक नियुक्त हुए हैं। Shashi Singh A I R I A की नई अध्यक्ष नियुक्त हुई है। स्पेस एक्स ने हाल ही में डायरेक्ट टू सेल स्टारलिंक उपग्रह को किया लॉन्च। और दसवीं सदी का कदम्ब शिलालेख अभी कहाँ मिला है? तो गोवा में, जानते रहिएगा। सी एक सौ तीस जे विमान वायुसेना ने इस इसे हाल ही में कारगिल में रात में पहली बार लैंड कराया है। कौन सा विमान? सी एक सौ तीस जे विमान। और चीन और पाकिस्तान की हालत खराब हो गई है इससे, क्योंकि जान रहा है कि भारत रात में भी हमसे टक्कर ले सकता और दे सकता है। चिल्का झील अमृत धरोहर क्षमता निर्माण योजना के तहत इस झील पर प्रशिक्षण का कार्यक्रम शुरू हुआ, अमृत धरोहर क्षमता निर्माण योजना के तहत। ठीक है, तो ये था आज का करंट अफेयर्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस तरह से my dear अपनी प्रिपरेशन करते रहिए, अपने करंट अफेयर्स पर नजर बनाए रखिए, तभी आपका सिलेक्शन होगा। लेकिन base history, geography, politics and economics के साथ, ठीक है, और साथ में environment and ecology and general science. अगर इतने टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, एनी एग्जाम में आप जाइए, बिंदास होकर के आइए, एग्जाम आपसे हाथ जोड़ेगा कि भैया कहाँ से इतना पढ़ के आए हैं। ठीक है, इसी के साथ आप एंजॉय करिए। नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। टिल then अगर ये चैनल अच्छा लगे तो आप इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you very much.